यश और dhanprapti के लिए रविवार के दिन करें ये उपाय। दोस्तों, रविवार के दिन का कुछ ऐसे उपाय हैं जो करने से हमें जीवन में यश धन की प्राप्ति होती है, रोगों से मुक्ति मिलती है, मनोकामना पूरी होती है। तो वो कौन से उपाय हैं जो करने से हमें ये सारे लाभ जो हैं वो देखने को मिलते हैं, तो चलिए जानते हैं। तो पहला है कि रविवार के रात को सोने से पहले सिरहाने के पास एक गिलास पानी में थोड़ा सा दूध मिलाकर रखकर सो जाइए और सुबह उठकर इस पानी को बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दीजिए। इससे जीवन में धन की अगर कमी चल रही है, धन की समस्या चल रही है, धन की तंगी चल रही है, तो वो समस्या जो है वो दूर हो जाती है। दूसरा उपाय ये है कि आपको क्या करना है कि रविवार के दिन स्नान करके उगते सूर्य को तांबे के लोटे से आपको जल चढ़ाना है। इससे रोग मिटते हैं और आंखों की ज्योति बढ़ती है। पर हाँ, जल चढ़ाते समय ओम सूर्याय नमः मंत्र का आपको जाप करते हुए जल को चढ़ाना है। मंत्र आपको पता ही है, फिर भी बता देता हूँ, जैसा बताया कि ओम सूर्याय नमः, इस मंत्र का आपको जाप करना है और जल चढ़ाना है। तीसरा उपाय ये है कि रविवार के दिन बरगद के पेड़ से टूटा हुआ कोई पत्ता, याद रखिए टूटा हुआ पत्ता, खुद से जाके तोड़ना नहीं है, पहले से वहाँ पे आसपास में जो पत्ता टूट के गिरा होगा उस टूटे हुए पत्ते को लेकर आना है और फिर इसी पत्ते पर अपनी मनोकामना, आपकी जो भी मनोकामना, जो भी इच्छा, जो भी विश है वो लिखकर आपको बहते हुए जल में यानी कि किसी नदी में आपको बहा देना है। आप देखेंगे कि जल्दी ही आपकी जो भी मनोकामना आपने इस पे लिखी है वो पूरी होगी।